ं है। अगरा प्रस्न आपका संख्या रेखा से समंधित है। इसलिए हमें सबसे पहले यह समझना होगा कि आंज locks AND प्रोपर टी क्या है क्यूंकि बीना उसको समझे यैदि हमتलय प्वेस्सें को सौल करने प्राइद हैं तो question सही नहीं बनेगा थीक हैं तो सबसे पहले तो आप एक scale में यदि एक line केस्टे ओधी क्या हो जाएगा जिस रेखा पर संख्या बनाता हो तो क्या हो जब हम संख्या एक करते एना संख्या की मद्र में एक starting point हो जो जो starting point होता है वो ना तो positive होता है ना negative होता है ठीक है तो जो starting point होता है उसी को हम सुनने बोलते हैं क्योंकि संख्या रिख हम क्या है आप पीछे की और भी अनंतर तक जा सकते हो आगे की और भी अनंतर तक जा सकते हो तो बीच में हम एक ऐसी संख्या लेते हैं जिसको हम क्या मानते हैं starting point क्या मानते हैं ये starting point और इसको ही हम सुन्ने से दसाते हैं ये सुन्ने ना तो धनात्मक है ना ही रिनात्मक है ओके इसको याद रखना अच्छे से कि सुन्ने ना तो धनात्मक है और ना ही ये रिनात्मक है अब इसके बाद क्या करना है जब हम पूर्ण संख्या की बात करते हैं तो हमें सेफ़ सुने से आगे की और बढ़ना है हमें सुने की आगे और बढ़ना है लेकिन आगे-चल के दूसरे पार्ट में हम यह भी पढ़ने वारे हैं कि रिनात्मक संख्या भी होती है तो वह सकस्टूर्व 703 133 पर चार संटीमितर पर इस तरीके से मैं क्या करता हूं तो मुझे क्या मिल जागा एक निश्चित दूरी पर बिंदुएं मिल जाएगी ठीक है निश्चित दूरी पर बिंदुएं मिल जाएगी तो यहां पर सुन्ने से बड़ा ठीक है धनात्मक संख्या चाहे वो प्राक्रेट बोलो या पूर्ण बोलो ठीक है तो क्या होता है वो एक होता है तो सुने से एक निश्चित दूरी पर मैंने जो संख्या लिया वो क्या है एक है इतना ही दूरी यहाँ पर इस से है ठीक है मतलब कि इसको हम zero बोलते हैं इसको कौन से साइट बोलते हैं और इसको कौन से साइट बोलता है क्या भोलते हैं इसको क्या भोलते हैं भाया यदि आप अंग्रेजी में बोलो खोले हैं और इसको by लेंगे राइट साइथ नहीं क्या बोलेंगे राइट परण्थ होगी tới सुन्य से यदि हम दाइए ओर जया है तो हमको धनात्मक्ष संख्याय प्रापड़ोगी मै ठीक है कैसी संख्या मिलती है धनात्मक यदि सुनने से हम बाई और जाएं ठीक है सुनने से क्या करें बाई और जाएं तो हमें निगेटिव नंबर मिलते हैं कौन से नंबर मिलते हैं निगेटिव नंबर अब निगेटिव नंबर क्या हो जागा जिसे जीरो से एक निश्चि लेते हूं वो गलत हो जाते इसलिए आप क्या करो बच्चे कि आप इस्तेमाल करो ठीक है और एक निश्ची दूरी पर ऐसे पॉइंट बनाते जाओ तब आपको सहीं दूरी मिलेगा तो देखो सुन्य से एक निश्ची दूरी पर 1 है, Čएसी सुन्य से एकनिष्चित दुरी पर क्या मिलेगा हम को इसी तरीके से आगे बरते जाओगे तो यह हो गए आपका संक्या रेखा Sankhya Rekha में एक की सटार्टिंग पॉइंट होता है जिसको हम 0 बोलते हैं उसके यदि हम Daya Side में जाते हैं तो हमको धनात्मक संखया लेना है और यदि हम Daya Side में जाते हैं तो डिनात्मक संखया लेता है और संख्याों के बीच में जो दूरी होती है वो समान होना और क्या अप्राइब हैं यहां सड़ा दो हैं मतलब की आप ये दुरी को समाल मुझा हुआ ज्यान को सरी के से बनाया जयान संख्यरेखा बना दिया अब क्या करने है अपन को यहाँ पर एक स्टार्टिंग पॉइंट लेना है जीरो ठीक है अब यहाँ पर देखो देखो अपन जोए कि यहां से यहां तक को भी एक ले सकते हैं ठीक है यहां से यहां तक को भी एक ले सकते हैं यहां से यहां तक को भी एक ले सकते हैं समझ रहे बात को यदि मैं यहां से यहां तक के दूरी को एक लेता हूं तो फिर यहां से यहां तक का दूरी में आ जाएगा दो ठीक है वैसी उतने ही दूरी पर आपको तीन मिलेगा तो इस चीज़ को याद रखना कि जो आप यह दूरी जो है किक यहीं तो यहां तक दूरी को एक है उसके चाहूं तो यहांत कर दूरी सकते हों कीि इतना ही। दूरी में 10 है तो उतना ही दूरी और जाओगे तो 10द चीजर स्पाफ्चर 24 जुड़ती ते कि के हो तो देखो हमारे पार्ट में जितना उतना आप Pris मस्ते हैं फिलहाल आपको यह समझना है कि एक संख्या रेखा बनाना उसमें स्टार्टिंग लेना और आपको दाया साइड में आपको पॉजट्री नमबर लेने अब चलो हम प्रस्णाली के जो कोष्टन है उसको सौल करते हैं चले देखिए सोलवा नमबर का प्रस्णाल क्या बोलता है संख्या रेखा पर दसाय की नीचे दिये गए हल था है या नहीं है ठीक है जर सही है इसको अपन को बता कर्ना एक संख्या रेखा पर हल करके बता न है तो अपन यहां पर हल नि क्या पे Oliver कर सब से तो सबसे पहले तो आप scale के जरीए एक रेखा किजेंगे और इसमें आप पहले starting point लेंगे 0 ठीक है और 0 के फिर दाएं side में आपको अपनी scale का इस्तिमाल करना है और ऐसे point लेना है अब चलो एक चीज़ समझो इस प्राशन में आपको maximum कितने numbers की जोरत है यहाँ पर देखो 4 औ अधिक आठ तक आपको लेना है ठीक है पांच हो गया चैसा और यह आठ अब चाहो तो जगह खाली है और ले सकते हो ठीक है लेकिन जब आप अपने कॉपी में बना रहे हो ना तो आप एक चीज़ को ध्यां रखना कि आपके कॉपी में कम से कम यह साथ point तो आए ही अब इस ठीक है अब सबसे पहले यहां पर क्या दिहें है चार दिया है ठीक है यह चार एक क्चल में हो क्या रहा है यदि को कोई भी जगा कर गोःता arrivaluz नियुक्त कर प्लस का सा Hang That U हम यह मानते हैं कि यह जीरो के साथ प्लस हो रहा है कि इसके साथ प्लस हो रहा है जीरो के साथ और उसके बाद इसमें तीन जुड़ा है और फिर यह जो है कि सेवन हो रहा है ठीक है समझ रहे बात को कि चार के आगे में कोई साइन नहीं इसका मतलब है इस चार के प्लस का साइ प्लस मतलब आगे प्लस मतलब क्या है आगे अब आगे मतलब सुनने से दाई और आगे सुनने से दाई और आगे प्लस का मतलब क्या है सुनने से दाई और आगे ठीक है तो अपन को सुनने से दाई और आगे कितना पहुचना है चार में पहुचना है सुनने से दाई और आगे कितने आंक पहुँचना है चार घर जाना है तो देखो एक, दो, तीन, चार तो यह चार है तो अपन सुनने से यहां तक पहुँच गए ठीक है अब देखो यह आगे जब जा रहे हो और इसके आगे कौन सा साइने प्लस है तो यहां पर आप प्लस लिखोगे और जितने घर आगे गए हो ना उतना यहां पर लिखोगे जैसे चार घर आगे गए हो तो चार लिखोगे ठीक है उसके बाद क्या दिया है यहां पर प्लस त्री दिया है तो आपको तीन घर आगे जाना है क्या करना है तीन घर आगे जाना है लेकिन कहां से यहां पर खतम हो रहा है वहां से आगे बढ़ना है याद रखना है जहां पर खतम हो रहा है वहां से आगे बढ़ना है तो यहां पर चार पर खतम हो रहा है तो चार से आगे बढ़ना है तीन घर एक दो तीन तो यहां पर यह हो जाएगा यह तिन आद यह प्लस है तो tis three न तु यह यह पर já पर यह घुल टू झेवाल देखो यहाँ पर प्लस हमें जीरो नहीं बूलाई तो बहुत यहाँ पर ₹ यह हो गया इसका पता चल गया कि हमारा जो उत्तर है वह हुह सहीं ए तीक wahr जो दिया है वो सही हो गया, अब इसी तरीके से यहाँ पर और भी प्रसन है, उन्स सब प्रसन को अपन क्या करते हैं, बारी बारी से सॉल करते हैं, तो सबसे पहले आपको हल लिखना है, फिर यहाँ पर एक संख्या रेखा बनाना है, ठीक है, और कुछ कॉंसेप्ट को याद फटा-फट बनाते जाना, और ज्याद अलिमात मत लगाना, ठीक है, तो यह हो गया आपका, तीर लगा लो, पहले दोनों साइट तभी तो रेखा बनेगा, फिर उसके बाद इसमें एक स्टार्टिंग पॉइंट लो, जीरो, अब देखो, यहाँ पर क्या दिया है, तीन धन पर, वन टू धिक, देखो, अपने को ज़्यादा दिमार्ग रगानेक जिवरत नहीं है, एक एक सेंटिमीटर का दूरी लो, सबसे बेस्ट वही है, ठीक है, इस तरीके से ले लिए, अब यहाँ पर क्या करो, वन, टू, त्री, फोर, फाइब, सीक्स, सेवन, एट, नाइन, तेन, और यह 11, यहाँ आपके कॉपी में ज़्यादा जगा नहीं है, तो आपको कम से कम सेवन तक लेना है, ओकी, कम से कम सेवन तो लेना ही चोगा, आप उससे ज़्यादा ले सकते हैं, लेकिन यहाँ आप सेवन भी नहीं लोगे, तो आपको कोस्तन हल नहीं होगा, अब य यदि ये तीर नहों तो आपको कैसे पता चलेगा कि आप आगे बढ़ें की पीछे आ रहे हो ठीक है इसलिए यहापर तीर लगाना जरूरी है याद रखना जरूरी है और देखो तीन के आगे कोई साइन नहीं लेकिन आप आगी की ओर जा रहे हो ना तो यहापर प्लस थ्री लगाना है ठीक है क्या लगाओगे प्लस थ्री अब इसके बाद क्या जाए प्लस फोर अब प्लस फोर आ रहे है इसका मतलब क्या है यह जो है कि तीन से चार घर आगे इस प्लस फोर का मतलब क्या है तीन से चार घर आगे ठीक है तो यहापर यह तीन है अब चार घर आगे तो इसी तरीके से आपको संख्या रेखा पर सबड़ी को करते जाना है अब यहां पर देखो जो पहला का सी है अब यहां पर इसको कैसे जानकती नहीं बता रहा है तो आपको आप पहूत करना ध Mont Además प्रस्ण दिया हुआ है तो आपको क्या करना है उस अभ्यास के प्रस्ण को पहले अपने से सॉल करना है ठीक है यहां पर एक स्टार्टिंग पॉइंट ले लेते हैं जीरो और हमको कितना चाहिए तो अपन चाहें तो थोड़ा दूर-दूर में भी ले सकते हैं पॉइंट को अब चरह समझो पहले तुम्हें एक संटीमिटर में ले लए था लेकिन यहां पर मैं 28 संटीमिटर पर अपना दूरी को ले लिया और मैंने यह बोला थे कि मिरेको कम से कम 2 यह कुओ है तो मैसे मिल गया बगया दो करना क्या है जीरो से स्टार्ट करना है जीरो पर ही वापस आना है इसको बोलते है प्लस जीरो तो यह हो गया आपका प्लस जीरो इसके बाद यहां से आपको इस तरीके से समझा गया तो इस तरीके से आपको करना है और यहां पर आपका आंसर मिल जा रहा है क्या मिल जा रहा ह है जिरो प्लस टू इकोल टू ठीक है मिला की नहीं मिल गया अब यहां पर आपन जोड़ दिये जोड़ दिये तो फिर यहां पर का हो जाएगा मैं इसको जोड़ता नहीं हूं इसको अलग कर देता हूं अन्य सक देखी से टो टूम प्लस फिर ज्रोव एक 0 और उसके बाद हम क्या करेंगे यहाँ पर अब कुम काम से कम डो हर चाहिए तो 1 हो गया यह आपको दो हो गया यह आपका तीन हो गया है यह आपका मैसी ज़ादा हो थीट-एक दो ity यह चाहर ठीक अब यह starting point है आपका 0 अपनको क्या करना है? अब अपनको जाना है 0 तो我覺得 होगे आपको जाना है 2 plus 0 equal to 2 तो इस तरीके से ये complete होता है अब उसके बाद जो nest है वो क्या है उसको देखिए ठीक है nest है आपका पहला का e वाला इसमें बोलता है 4 plus 3 and 3 plus 4 की जाच कीजिए तो इसको अपन solve करती है अब ध्यान से समझना मैं क्या बोल के बना रहा हूं इसको कैसे बना रहा हूं इसको है ना अब मेरा संक्यर एका थोड़ा सा तीर्चा हो गया है इसके लिए मेरा को माफी कर देना ओके बॉस है ना तो चलो इसको इसको इसार्ट करते हैं अपन को maximum क्या चाहिए 3 धन 4 मतलब 4 धन 3 मतलब 7 अपन को 7 चाहिए तो एवहा इसके पर 7 यह चाहिए यदि मैं 2-2 काउन तरहले नहीं बने गरें बाबा है ना तो आपन क्या करते हैं एक-एक अन तरहले टीक है तो यहाँ पर हो जाएगा 1 यहाँ पर 2 यहाँ तीन यहाँ पर 4 यहाँ पर 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, यह हो गया, अब देखो, सबसे पहले आपन left side को solve करते हैं, फिर right side को solve करते हैं, left side में क्या बोला है, पहले 4 होना चाहिए, फिर 3 होना चाहिए, तो 0 से 4 घर जाना है, तो यह 0 से 4 घर हो गया, और यह हो गया आपका plus 4, क्या हो गया, plus 4, उसके बाद बोलता है plus 3, है ना, तो इसके आगे 3 जाना है, 1, 2, 3, तो यहाँ पर आगया 7, ठीक है, यह plus 3 हो गया, अपना जो left side है, वो जो यहाँ पर दरसा आते हैं, अब जो right side है, उसको दरसा आते हैं, देखो, एक चीज़ आद रखना, जरू नहीं कि आप उपर ही उपर में दरसा हो, आप न यहाँ पर 3 तो दिखनी रहा है, तो यहाँ पर लेकितना हो, ठीक है, 3 घर जाते हैं, उसके बाद 3 के बाद कितना दिया, 4 दिया है, तो 4 जाते है, 1, 2, 3, 4, तो यहाँ पर आपका आजाएगा, एक मिनट, ठीक है, 3 से यह हो जाएगा, आपका 4, समझा रहे हैं, इस तरीके तो आप यदि गौर करो तो दोनों साइड से आपको कितना मिरा है सेवन ही मिरा है पत्थरी को मैं अच्छे से लिख देता हूं यह साथ भी अच्छे से लिख देता हूं ठीक है तो दोनों साइड से आपको साथ ही मिरा है इसका मतलब आपका जो यह वाला है वो सही है तो अप आपको नीचे में लिखना पड़ेगा अतह चार धन तीन बराबर तीन धन चार सही है ठीक है ऐसे लिखना है एक्च्वल में लिखना तो सब जगा था लेकिन इसमें ज्यादा ज़रू है क्योंकि इसमें जाच करे बोला है वहाँ पर आपको संक्या रेखा पर जाच करे ऐसा दर्साइय बोला है ठीक है बाकी में दर्साइय बोला है इसमें जाच करे बोला ह तो इस तरीके से यह वाला जो आपका शोलवा का जो पहला का जो पांच वह संता वह कंप्लीट होता है अब दूसरा में भी को इसा नहीं उसको भी देखते हैं चले देख की सोल वा का दूसरा का पहला सबसे पहले हैं संख्या रिखा पनाना एक मार्किग करने से पहले है करना जीरो लेना ठीक है जिने के बाद यहाँ पर गौर्ण की जोड़्य Mick रहाथ है यहाँ पर म contrib cognitive आप देखोगे तो 24 चार चार की जोड़्या nei h nahe तो यहाँ पर क्या करता हूं का हुए तक इससरी से लेते हैं वान टू-त्री त्री-तjung पॉर फाइव धीड हे जीतने आपके खॉल के आप चाहर तो ले सकते हो और यदि आप में चाहते तो कंन साथ तो लेना ही पड़ेगा को आफ याप साथ नहीं लेते हो तो नहीं बनने वाला है थीक है तो अपन इस तरीके से लिए और इसमें क्या करते हैं, तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, इस तरीके से लिख दिये, अब क्या करना है, अपन को सबसे starting में जो दिया है, वो करना है, तो अपन को starting को क्या दिया है, 4 दिया, तो 4 घर जाते हैं, ठीके, 4 जाते हैं तो ये अपना 4 अपन जो है कि प्लस्फोर चले गए अब जो नेश्ट है वो क्या बोलता है नेश्ट है वो बोलता है कि रिंद 3 होना जीए मिले को क्या बोल रहा है वो रिंद 3 मतलब यह start कहाँ सोगा इसको समझो 4 जो है कि start हुआ 0 से लेकिन यह जो िन म्तलव पीछे की और आना है ठीकμε कि पीछे की और कहां से आऊगे आपको पीछे की और चार जहाँ पर खतम होता है यह अगाँ से keyword आप CrIS petit हो गए यहां से यहां पर आजाते यह तो थीन आइब ठीके वैसा निकर नहीं आपको तीन घर पीछे आना, एक, दो, तीन, तो यहां से भी ऐसे वापस आना है, ओके, देखो, प्लस में क्या करते हैं, हम आगे जाते हैं, आगे गए, इस तरीके से, प्लस फोर गए, और जब माइनस हुआ, तो जहां पर पहला वाला खतम हुआ था, वहीं से आपको पीछे की और आना है, जितना भी आपको यहां पर दिया है, उतने घर पीछे आना है, तो यहां पर यह हो जाएगा आपका, माइनस थ्री, तो आपको मिल क्या रहा है, आपको मिल रहा है, तो यहां पर जो दिया है, वो सही है, आप यहां पर लिख सकते हो, अतह, चार रिन तीन, ब वाला में आपनको दिया है सात रिंद 4 बराबर 3 तो मैं क्या करता हूं यहां पर इसको थोड़ा सा बीच में लैख देता हूं अब बीच में क्यों हैं संख्या रिखा इसको भी बताओं गए हर चीज के पीछे कुछ नग वह घला करन के कुछ तो से पहले तो आप जीरो बनाई है उसके बार आपको मेगजिमाम को चाहिए साथ तो इस बार में क्या कर रहा हूं मैं साथ ही बनाऊँगा ठीक है एक यह दो यह तीन चार पांच छे इसा अब सोच रहे हो कि थोड़ा आगे कर रहा हूं तो यहां पर देखो ना पहला वाल भी थोड़ा आगे हुआ था क्या ठीक है तो इस तरीके से अपन कर देंगे और फिर यहां पर वन टू त्री फोर फाइप सीक्स चाहत और बना सकते हैं अब देखो सुरुआत में साथ यह तो अपन को साथ में जाना है डारेक्ली पहुंच पहुंचना है कैसे करके पहुचरोगे जीरो से आगे बढ़के यह साथ में पहुंच गया है अपन को और से नीचे की और से भी पीछे आ सकते जब आप पीछे आते हो तो यह जो तीर है उसका साइन जो कि पीछे की और होना चीए और जितने घर भी आप पीछे आते हो ना उतना आपको यहां पर लिखना पड़ेगा ठीक है और जितने घर भी आप आगे गए हो ना उसको भी यह आपको कितना मिरह तो यह जो दिया है वह सही हो गया इसको आपने सब्सक्राइब करते हैं अपर आपको हल लिखना है नहीं लेकिन आपको क्या कानची है हल लिख लेना है इस तरह से और फिर उसके बाद संख्यारेखा बनाना है तो मैं यहाँ पर क्या करता हूँ एक संख्यारेखा बनाता हूँ इस तरह किसे और फिर एक 0 लेते हैं 0 के बाद हपन को Maximum Maximum बोलेंगे की Minimum बोलेंगे Maximum बोलता है जादा से जादा मिनमम मतलब होता है कम से कम ठीक है तो यहां पर हमें कम से कम 6 चीए क्या चीए चीए तो यहां पर अपन बोलेंगे मिनमम ठीक है तो मिनमम अपन को 6 चीए तो यहां पर जीर हो गया मैं यहां पर अंदाजा से बनाता हूँ देखो क्या होता है अब जब अच्छे से बनाने हो गया अब यही दूरियां बहुत ज्यादा हो जाए तो गलत हो जाता है ना इसलिए आप इसके पर समाल करो आपको समझाने के लिए सब करना पड़ता हो जो गया वान्टो 1234567 अपन को इनिम पडिना ऐख थे था अपन को कम से कंप 6 हमारे पास 80 सबसे पहले कितने घर आगे जाना है यहां से च्याइब हो जाया पहुंचना थीडिल से मतलब कि 6 से मतलब की 6 से और कैसे करेंगा यहां से तो यहां से तो यह होगए ऐसे जरूने कि नीचे से खुसार के ही लाना है तो इस तरीके से आपका जो आंसर चाहिए चार हो यहां पर दसार है ठीक है इसके बाद जो नेश्ट अप्रस ने उसको देखो दस में से पाँच गटान है इसको भी अपन को क्या करना है संख्या रिखा पर 10 आना है तो मैं सबसे पहले क्या करता हूँ यहां पर हल लिख लेता हूँ क्योंकि हल लिखना कंपल सरी है उसके बाद एक संख्या रिखा बनाएंगे इस तरीके से और पी ये संख्या रिखा में सबसे पहले आपको क्या करना है जीरो करना है और यहाँ पर हमें कम से कम कितनी संख्या चाहिए कि दस चीए तो दस संख्या है आपको सेटी मीटर से नाप पर बना लेने है ठीके यहां पर हो गए है पहला यहां पर हो गए दूसरा यहां पर हो गे तीसरा यह तो यह पांच वा यह छट herzlich तो यह आपका दस तरीके से आपको पहुचना है ठीक है देखो क्या है बच्चे मैं यहाँ पर इस्तमाल करना है ठीक है और मेरा हाथ क्या है पहले से सजा हुआ है कि मैं बार बार बना चुका है लेकिंड आपका हाथ तो सजा हुआ नहीं है तो आपको यहाँ पर पेंसिल यूच करना है ठीक है स्केजबन पकाड़ के बनाने मत बैठ जाना है तो पैंसिल से करेंगे लेकिन पीछे कि और आगे बढ़ेंगे तो एक दो तींचार पान्स ठीके तो इस तरीके से हम क्या करने पांच में वापस आएंगे यहाँ पर देखो में है टीर लगाया लेकिन ल constitnies क्या है वक्रहापर आपको लिखनागा पसर रिसिप तीर लगाने से नहीं होगा ठीक है और यहां पर पीछे की हो जारे तो रिण 5 ऐसे लिखना है तो आपका अंसर 5 आ रहा है यहां पर भी लिखा हुआ है तो यह आपका complete होता है अब देखो last वाला में क्या बोलता है दूसरा का जो ई है इसको जाच करने बो रहे ह अब जाच करने बो रहे हैं तो चलो भी जाच करी देते हैं ठीक है सबसे पहले हम क्या करेंगे यहां पर एक संख्या रेखा बनाएंगे और संख्या रेखा बनाने से पहले मैंने क्या बोला था यहां पर आपको हल लिखना है क्या लिखना है हल सबसे पहले हम क्या करेंगे ये जो 5 रिन 2 है ना इसको संख्या रेखा पर दसाएंगे उसके बाद ये 2 रिन 5 है ना उसको संख्या रेखा पर दसाएंगे ठीके तो सबसे पहले इसको दसाते हैं और फिर देखेंगे कि क्या difference है क्योंकि ये simple जोडने की जैसे तो नहीं है घटाना है और घटाने में जोडने वाले जो प्रोपर्टी ना उससे तोड़ा सा अलग होता है तो इसको करते हैं सबसे पहले मैंने 0 ले लिया 0 के बाद मैं ले लेता हूं 1 1 के बाद 2 देखो इसको मैं हाज से ले रहा हूं क्या हो तो ले सकते हैं नहीं तो मतलो अपर आपको कम से कम पाँच चींए तो पास दो अब यहां पर बोला है पाँच ठीक है तो 0 से हमें क्या चींए 5 आगे जाना है तो यह हो गया आपका प्लस 5 उसर से 5 के बाद 2 वापस आना है 5 से 2 घर पिछे आना है 1 2 ठीक है तो यह हो गया आपका रिंदो तो आपको कितना मिल रहा है 3 मिल रहा है ठीक है तो यहाँ पर लिख सकते हो अतह 5 रिंदो 2 बराबर 3 ठीक है अब अपन क्या करेंगे यहाँ पर जो नेश्ट वाली है क्या दिया है दो रिन पाँच इसको भी संख्या रिखा पर दर्स आके देखते हैं कि इसमें हमें क्या आंसर प्राप्त होता है और क्या समस्याएं होती है तो यहाँ पर मैं ले लेता हूँ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 अब देखो क्या होता है यदि हम यहाँ पर 2 है शुरुवात में क्या दिया है 2 तो अपन 0 से 2 घर आगे जाएंगे क्या करेंगे 2 घर आगे अब बोलता है 5 घर पीछे जाओ यहाँ पर देखो यह आपका 2 है 1, 2 हम पीछे सिर्फ दो घर जा सकते हैं किसी सिती में यहाँ सिर्फ पूर्ण संख्याओं की बात करें जब हम का बात करें पूर्ण संख्या की बात करें ठीक है पूर्ण संख्या की बात करें तो हम घटाने में सिर्फ दो घर यहां पर पीछे जा पाएंगे जीरो तक ही पीछे जा सकते हैं उससे ज़्यादा पीछे नहीं जा सकते हैं लेकिन मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर रिनात्मक संख्याएं भी होती है, क्यों कि बोलते हैं? पुर्ण संख्याओं द्वारा नहीं बता सकते हैं, पुर्ण संख्याओं दŌरा संख्याओं रेखा पर नहीं दर्सा सकते तो यहाँ पर मैं लिग देता हूँ साफ साफ दो रिन पाँच को पूर्ण संख्या रेखा पर रेखा पर दर्साया नहीं जा सकता नहीं जा सकता अब देखो यार पूर्ण संख्या तो अगला पार्ट में है ना तो अभी उसको कैसे सौल कर देंगे ठीक है तो फिलहाल इस मैं इससे लिख जते है चलिए हम क्या करते हैं तीसरे के जो क्वेस्टन है उसको हम संख्या रेखा पर दसाते हैं हमको इनको क्या करना है संख्या रेखा पर दसान है ठीक है तो इसको क्या करना है इसका मतलब क्या है इसका मतलब है टू प्लस टू प्लस टू कहने का मतलब ये जो दो है इसको तीन बार जोड़ोगे इसी को क्या बोलते है दो गुना तीन कहते हैं है ना गुना का मतलब क्या होता है बार बार जोड़ना तो जो पहले अंग रहता है ना उसको जोड़ना है उसी अंग से कितने बार जोड़ना है जितना आपको second अंग दिया है तो देखो यहाँ पर 2 धन 2 धन 2 करोगे तो कितना हो रहा है 6 हो रहा है ये जो दो गुना तीन है, उसके जगा इसको आपको संख्या रेखा पर दर्साना है, ठीक है तो चलिए क्या करते हैं, हम सबसे पहले संख्या रेखा बनाते हैं संख्या रेखा बनाने के लिए आप क्या करेंगे scale का استعمال करना boss ठीक है हाथ से मत बनाना हाथ से क्या हो जाता है तीरचा हो जाता है तो scale का استعمال करेंगे सबसे पहले ऐसे line खीचना और उसके बाद यहाँ पर तीर लगा देना तीर लगाने से यह रेखा कलाती है और फिर इसके बाद हम क्या करेंगे zeros लगा देंगे ठीक है यह zero हो गया अब यह क्या हो गया हमारा starting point है हमको कम से कम कितने अंक चीए हमको कम से कम 6 अंक चीए क्योंकि आपर 2 तीया 6 हो रहा है तो अपनको कम से कम 6 अंक चीए scale को इस तरह के से रखना और फिर 1-1 cm की दूरी पर क्या करना है point out करना है ठीक है इस तरह के से 1-1 cm की दूरी पर क्या करते जाना point out करते जाना आपको 6 तक चीए 6 तक हो रहा है लेकिन यदि आप चाहो तो इसके आगे भी हम बना सकते हैं अब आप यह सोच रहोगे यदि आपको इस वेस्ट रपसंदीख रहा होगा तो मैं थोड़ा दूर दूर में point कर रहू क्यों कि यहाँ पर मेरे से dूर हो गया है इसने मैं क्या किया दूर दूर में थोड़े से point out कर दिया है तो अपने क्या करना है यहाँ से यहाँ तक के दूरी फिर उसके बार इसको अपन को क्या करना है represent करना है 2 तिय 6 का मतलब फिर से बो रहा हूँ आप क्या पढ़ते हो इसको 2 तिया बोलते हूँ हिंदी में जब हम पढ़ते हैं तो कैसे पढ़ते हैं 2 तिया मतलब 2 को 3 बार जोड़ना है ठीक है तो यहां पर देखो इसी को लिखते हैं 2, 3 बार ठीके, 2, इतने बार 3 बार, देखो, जो कैसे पढ़ते हैं 2, 3 बार, ठीके इसी को आप क्या लिखोगे, 6 तो इस तरीके से आप जो है कि इसको संक्यारिक पर देशा सकते हो अब नेश्ट जो है तीसरा का B है, तीसरा का B में आपको यहाँ पर क्या दिये है, देखो 3 क्रॉच 2 है ना, 3 गुना 2 बराबर 6, इसका मतलब क्या है भाई इसका मतलब है कि 3 को 2 बार जोडो 3 गुना 2 का मतलब क्या है 3 को 2 बार जोडो, ठीक है तो आपको क्या मिलेगा, च्छा है मिलेगा, अब इसको हम क्या करती है, संख्या रेखा पर दरसाते, तो संख्या रेखा पर दरसाने के लिए सबसे पहले आपको क्या चीए, एक संख्या रेखा बनाना पड़ेगा, ठीके, और संख्या रेखा बनाने के लिए एक लाइन तो यहां पर तीर लगाएंगे ठीक है उसके बाद यहां पर प्लस त्री यहां पर भी प्लस तीर ठीक है तो जितने घर आगे जाते हो उतना उसमें प्लस त्री ऐसा लगा रहा है अब यहां पर आप कैसे लिखोगे 3 क्रॉच 2 तीन गुना तो बराबर 6 तो यह आपका रिप्रेजेंटेशन हो जाएगा इसके पास आप तीसरा ओला को देखो यहां पर क्या बोलता है इसको समझो यहां पर बोलता है 2 गुना 5 मतलब 2 को 5 बार जोड़ना है हम इसी पढ़ते ह जोड़ना है 5 बार जोड़ना है तो यह गुना का मतलब यही होता है कि बार बार जोड़ना कितने बार जोड़ना जितना सेकंड टाइम आपके जो संख्या दिया है उतने बार ठीक है तो यह हो जाएगा आपका 10 अगें इसको संख्या रिखा में रसाना है तो क्या करेंगे सबसे पहले एक line खीचेंगे ठीक है इस तरीके से scale को रख लीजिए और यहाँ पर एक line खीच लीजिए ठीक है फिर तीर लगा दो अपका संख्यरेका बन गया है फिर यहाँ पर एक starting point को हम क्या बोलते है जीरो बोलते है और जीरो पर अपने scale का तो है यह थोड़े सा गल्ती होता है तो आप सुधार भी तो सकते हो है न तो यह आपके उपर है आपके पर आप बिना इसकेर की भी बना सकते हो लेकिन आपको दूरियां सही लेना पड़ेगा ठीक है लेकिन यदि आपका हाथ practice में है तब आप दूरी को सही लेपाओगे और जब तक प्रेक्टिस नहीं होता है तब तक यह है इसकेल का इस्तिमाल कीजिए और प्रॉपर तरीके से सही तरीके से इसको बनाईए ठीक है ताकि कोई भी आपके जो question बनाए हो उसको कोई भी गलत ना कर सके ठीक है इसे कभी भी बनाते हो तो proper तरीकी का इस्तमाल करना चाहिए अब यहाँ पर देखो क्या है 2 गुना 5 बराबर 10 2 गुना 5 बराबर 10 मतलब 2 को 5 बर जोड़ना है ठीक है तो यह first time जूड़ गया फिर यह second time जूड़ गया फिर third time जूड़ गया फिर four time जूड़ गया फिर यह five time जूड़ गया अब देखो आपनको पता कैसे चलते है देखो एक दो तीन चार है ना यहाँ पर दो घर गये यहाँ पर भी दो घर गये यहाँ पर भी दो घर गये आपको 2 x 5 is equal to 10, ओके इस तरीके से आप इसको solve कर पाएंगे, फिर लास्ट में यहाँ पर तीसरा का, यह तीसरा है, ठीक है, तो यहाँ पर अपन हल लिखते हैं, ठीक, अब 5 गुना 2 का मतलब, यहाँ पर जो तीसरा का D वाला है, इसको देखो, 5 गुना 2 का मतलब क्या है, 5 को 2 बार जोड़ना है, ठीक है, इसको अपन जैसे पिछले कोशन में लिखे थे न, वैसी लिखना है, हल लिखना है, फिर यहाँ पर 5 गुना 2 लिखना है, फिर बराबर 10, ठीक है, अब यह 5 गुना 2 का मतलब क्या है, 5 को 2 बार जोड़ना है, ठीक है, तो यह 5 गुना 5 बराबर इस तरीके से यह वाला गूंजन भी आप बना सकते हो अब इसके बार जो चाहोथा का ए और बी है उसको भी अपन बना लेते हैं यहाँ पर जो तिसरा का दी वाला है इसको देखो पांच गुना दो का मतलब क्या है पांच को दो बार जोड़ना है ठीक है इसको अपन जैसे पिछले कोशन में लिखे थे न वैसी लिखना है हल लिखना है फिर यहाँ पर पांच गुना दो लिखना है फिर बराबर दस ठीक ह अब ये 5-2 का मतब क्या है 5 को 2 बार जोड़ना है खीक है तो ये 5 धन 5 बराबर 10 अब इसको आपको संख्यर एका मतरसाना है पिछले कोशन की तरह आपको संख्यर एका बनाना है यहाँ पर आपको कम से कम 10 चीए इसलिए आपको 10 तक बना ली है और फिर देखो पहले 5 है तो 0 स से 5 तक है फिर 5 है तो जहां पर खतम होए वहां से स्टार्ट की और फिर तीर करके क्या लिखना है आपको 5-2 क्योंकि देखो यहाँ पर 5-2 को अपन को दरसाना है यहाँ पर 5-5 को नहीं दरसाना है इसलिए 5-2 लिखे और बराबर करके 10 करते तो इस तरीके से यह वाला कोश होता है ना तो इसको हम पढ़ते कैसे हैं देखो कोई भी चीज को आप जिस तरीके से पढ़ते हो ना वहीं पर उसका आंसर छीपा हुआ रहता है इसको क्या पढ़ते हैं अपन 6 को 2 से भाग देना है या फिर अपन यह बोलते हैं कि 6 को 2 बराबर भाग में बाटना है कितना आंसर आएगा ऐसा अपन बोलते हैं ठीक हैं तो यहांँ पर देखो यह जो 6 भागीत दो है और ये 3 आना है इसको कैसे सól्ट करते हैं तो यह 3 कैसी आता है हूँ उसको देखो जब हम 6 में 2 घटाएं ठीक हैं तो आपन को कितने मिलते हैं 4 मिलते हैß यृदि मैं 4 में 2 तो जीरो मिलता है, तो आपको कब तक घटाना है, यह समझो, जिसकर मैं 2 को घटा आ रहा हूं, और यह पूरी तरिके इसे 0 आ जाता है, तो 0 आते तक अपको घटाना है, या फिर यदि 2 से कम संख्या प्राफ्त होता है, तो वहां तक आपको घटाना है, अब जितने है वह जाएगा दैए तो यहां पर आपको भागफल 3 मेरए करना क्या है यह चाहे पहली संखिया इसको आपको बार और घटाने यहां तो बार बार करना है उसको 1 St yok प्राप्त हो तब तक आपको घैटाते जाना ठीक है अब उसके बाद जम यह हो जाएगा ना इसके बाद जिसने इसको अद्धार important तरीके से ज्यान सी इसको समझो सबसे पहले तो संख्या रहा जैसे बनाते हैं वैसे बनाना हैं और यहाँ पर अपन को कम से कम कितने अंग चीए अपन को 6 तक की संख्याय जी यहाँ पर तो मैं यहाँ पर बना देता हूँ 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7 देखो मैं एक इश्टा ही बना लिया है ना अब मैंने हाथ का यूज किया और लगभग लगभग बराबर दुरी में बनाया है यदि आप ऐसा कर सकते हैं तो अच्छी बात हैं नहीं कर सकते हैं अब यहाँ पर start कैसे करते हैं उसको देखो अपन को star करना रहता है यह जो आपका point है ना पहला संख्य वहाँ से start होता है तो हम just body और जिस से हम भाग दे रहे हैं इसको क्या बोलते हैं अपने बार घट पहले बार घट आएंगे चैने दो गहर पीछे जाएंगे देखो चैने यह हमारा क्या है, हमारा भाज बाज जया है, इसको अपन को भाज डेने, 2 से, मतलब दो-दो घर पीछे जाना है, ठीके, तो यहां पर हम यहां पर पीछे आगए है, 2 घर, ठीके, अब इसको कैसे करोगे है, माइनस 2 लिखोगे, क्या लिखोगे है, माइनस टू क्योंकि आप पीछे आ रहे हो घट आ रहे हो ओकी अब इसके बाद फिर से चार से पीछे जाएंगे अपन दो घर जाएंगे यहाँ पर फिर से माइनस टू हो गया ठीक है फिर से पीछे जाएंगे और यहाँ पर फिर से माइनस टू हो अब देखो इससे और वीछे जाने की जगरत नहीं क्योंकि आपको जीरो मिल गया है तो यहां पर आपको गिनना कैसे देखो यह फर्स्ट हो गया यह तो जितने इस टेप में आप जीरो प्राप करते हो या फिर भाजक से चोटी संख्या प्राप करते हो उतना इस टेप आपक मैं आप यहां पर इंपोर्टन चीजे हैं जो भाग की प्रक्रिया कपर संखरे का पर दसाते समय अपको धान देना है अब देको नेश्ट वाला चीजा को क्या दिए हैं यहां पर मैं हल लिखता हूं ठीक है अब यहाँ पर आठ भागित चार बराबर तो आया है इसका जाएगा वाक फल क्या हो जाएगा वाकफ़ यहां पर दोसा ऑफ से एक इसकेल लो फिर अगल वगल में ऐसे तीर लगा तो इसका बी इसका भी प्रॉपर तरीका है छोटे बच्चे ना तो अपन इसको इग्नॉर करते हैं उतना ज्यादा ध्यान ने देते ठीक है यह जिरो हो गया उसके बाद आप क्या करो इसके को ऐसे रखो है ना फिर यहाँ पर क्वाइंट करो जो पर एक सेंटीमेटर है ना वहाँ पर सब्सक्राइब णोट है यहाँ गभी नीट चैणा करना है जो आपका पहला संख्या है जिसको आपको लिखना नहीं है एक पर पाज पीछ आजाना है टो तो यहां पर फिर से लिख ले रहे हैं तो आप editedald नीहें तो आपको एकश्राइक बता रहते हैं की कहा पर कह टा रहते हैं चेपते लिक में पहुंचना है तो इस तरीके से आपको लिखना पड़ेगा ओके अब यहां पर क्या कर दिये माइनस फॉर कर लिए और आप जो कि भागफल को तो उपर में लिख चुके हो आपको संकर एक पर दसाना बसते हैं लेकिन यहां पर आप इस टेप को भी काउंट करेंगे ऐसे वां आ देता में लिए तो चलो मैं ऐसा को अपने तरब से ना मीले थियूं rit कर देतां से किसे भागी क्या थो जिख्चेथ लिख मैं कितना मिए पांच मीए तिक भाइव अब कर दो में नहीं सकती ना तो यहां पर यह पहला इश्टेफ होगए दूसरा इस तो यहां पर पर आपका जो भाग फल है ना जबैल कि अमयरे मिरें नुसमासी खाटा रहें ना पेशा है तर के अभी को स्देल को फोड़ाना नहीं बर और आगे बढ़ना में आपस सेस पर रहेगा ठीक है तो यहाँ पर सेस क्षा लापका दो हो गया आलब चलो इसको संख्यर् Burchmore पर यह दर्सा आने की बारी आया तो कैसे दर्साफ होगे यह भी मैं आपको बता देता हूँ, तो सबसे पहले तो आपको एक संख्या रेखा बनाना है, ठीक है, इस तरीके से फिर यहाँ पर तीर लगाओ, और फिर एक 0 लो, और फिर क्या करना है, आपको स्केल की सायदा से 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, यहाँ पर मेरे को 8 तक ही संख्या चाहिए, अब यहाँ पर सबसे पहले इस टेफ में मैंने जब 3 घट आया, तो कहाँ पर पहुंचा, पांच में, देखो, 8 में जब 3 घट आँगा, कहाँ पहुंचूंगा, पांच में, तो आपको इस तरीके से पीछे आना है, और यदि confusion होता है, तो गिन लो ना, 1, 2, 3, यहाँ पर ठीके, तो यह माइनस 3 हो गया, यह आपका पहला इस टेफ हो गया, फिर उसके बाद, 1, 2, 3, अब जो है कि यहाँ पर आओगे, यह आपका दूसरा इस टेफ हो गया, ठीके, अब देखो, यहाँ पर और आप पीछे नहीं जा सकते, तो आपको माइनस संख्या में जाना पड ठीके, तो इस तरीके से आपको, जिस संख्या में सेस्फ़ल जीरो नहीं आता है, वो इस परकार से आपको सॉल करने, यही तक रोप देने बास, और आगे नहीं जाना है, तो इस तरीके से यह वाला जो प्रसनाली है, वो पूरी तरीके से कम्प्रीट होता है, नेश्ट वी आना इस चैनल के बारे में और कैसे आपने इसको पढ़ा उसको भी बताना ताकि उन लोगी खायदा लें और थैंक यू अच्छे से पढ़ाई करो प्रेश्ट आप लग